Welcome back to the channel guys. आज के इस वीडियो में हम बनाने वाले एक random password generator, जिसके लिए हम यूज़ करने वाले H T M L, C S S and JavaScript का। तो गाइज इसके बाद हम इसका वर्किंग देखते हैं। तो जो भी password generate होगा वो इस password फील्ड में हमें डिस्प्ले हो जाएगा। तो यहाँ पे गाइज हम यहाँ पे ऑप्शन चूज़ करेंगे, हमें upper case letter, lower case letter जो भी इंक्लूड करना है हमारे password में वो। और जब भी हम generate password बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक password generate होके आ जाएगा, जिसकी लेंथ होगी ट्वेल्व कैरेक्टर्स की। तो हम यहाँ पे इस स्लाइडर के थ्रू इसकी password की लेंथ वेरी भी कर सकते हैं। और यहाँ पे एक कॉपी आइकॉन दिया हुआ है, जिस पे हम जब हम क्लिक करेंगे तो वो password हमारे क्लिपबोर्ड पे कॉपी हो जाएगा। और गाइज ये password generator minimum four characters का password generate करता है और मैक्सिमम ट्वेंटी कैरेक्टर्स का। चलिए शुरू करते हैं and please watch this video till end. तो गाइज यहाँ पे हम वी एस कोड का यूज़ करने वाले हैं, तो आप चाहे तो किसी भी कोड एडिटर का यूज़ कर सकते हैं। तो गाइज सबसे पहले हम तीन फाइल्स बना देते हैं। पहली होगी index dot H T M L, then हम बनाएंगे style dot C S S, C S S के लिए, और तीसरी हम बनाएंगे JavaScript के लिए, उसको हम नाम देंगे ऐप डॉट जे एस। तो सबसे पहले हम आते हैं index dot H T M L में। तो यहाँ पे हम शिफ्ट प्लस वन प्रेस करेंगे और बॉयलर प्लेट कोड को इंसर्ट कर देंगे। तो मैं यहाँ पे टाइटल देता हूँ हमारे वेब पेज को, टाइटल होगा तो टाइटल होगा random password generator. Then हम हमारी CSS फाइल को लिंक करेंगे, लिंक कोलन CSS. तो यहाँ पे हमारी CSS फाइल क्या हो जाएगी, लिंक हो जाएगी। इसके बाद गाइज हम इस फाइल को साइड बाय साइड ओपन करने वाले हैं using Microsoft extension live preview, जो कि आप एक्सटेंशन टैब में जाके इंस्टॉल कर सकते हैं। तो आपको सिर्फ राइट क्लिक करके शो प्रीव्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो आप यहाँ पे लाइव चेंजेस देख सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे कुछ टाइप करता हूँ तो यहाँ पे आपको लाइव चेंज, चेंज नज़र आएगा। तो मैं यहाँ पे साइड बार को क्लोज कर देता हूँ। तो गाइज़ आप एक और चीज़ यहाँ पे कर लेना, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार आ रहा है, लेकिन मुझे क्या चाहिए, स्क्रॉल नहीं चाहिए। तो इसके लिए मैं वर्ड रैप करता हूँ हमारी फाइल को अल्ट प्लस जेड प्रेस करके। तो यहाँ पे हमें स्क्रॉल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इसके बाद हम यहाँ पे एक डिव बनाते हैं जिसको हम क्लास देंगे कंटेनर, और कंटेनर के अंदर हम यहाँ पे एक हेडिंग देंगे। तो हेडिंग होगी एच टू और टेक्स्ट हम देंगे generate और random password. और गाइज मुझे क्या चाहिए, ये जो दो वर्ड्स दिख रहे हैं ना random password, तो नेक्स्ट लाइन पे चाहिए। तो इसके लिए हम यहाँ पे ऐड कर देंगे बी आर टैग को, तो ये नेक्स्ट लाइन पे आ जाएगा। और मुझे इन दो वर्ड्स के नीचे एक अंडरलाइन भी चाहिए, तो इसके लिए हम इन दो वर्ड्स को ऐड कर देंगे स्पैन टैग में। तो स्पैन टैग में हम क्या करते हैं, इन दो वर्ड्स को इंसर्ट कर देते हैं। कंट्रोल एक्स का यूज़ करके हम इसको कट करेंगे और यहाँ पे हम इसको पेस्ट कर देते हैं। इसके बाद हम कंटेनर को और एच टू को स्टाइल करेंगे। तो इसके लिए हम जाएंगे style dot C S S में। तो यहाँ पे सबसे पहले हम डिफ़ॉल्ट स्टाइल्स को ओवरराइड करेंगे, तो जिसके लिए हम यूज़ करने वाले star as a universal select. हम सेट करते हैं मार्जिन जीरो, पैडिंग ज़ीरो। इसके बाद हम फॉन्ट फैमिली सेट करते हैं। फॉन्ट फैमिली हम यूज़ करने वाले हैं पॉपिंस का, पॉपिंस, और फॉल बैक फॉन्ट होगा सैंस सेरिफ। और इसके बाद बॉक्स साइजिंग हम सेट कर देंगे बॉर्डर बॉक्स। इसके बाद हम गाइस हम क्या करते हैं, हमारी बॉडी को स्टाइल करते हैं। तो बॉडी सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे बैकग्राउंड दे देता हूँ बॉडी को। तो बॉडी का बैकग्राउंड होगा hex value F zero F zero F zero. और हम क्या हम क्या करते हैं, इसकी जो हाइट है, हाइट हम सेट कर रहे हैं hundred V H, V H means होता है व्यू पोर्ट की हाइट, और विड्थ हम इसके सेट कर देंगे हंड्रेड परसेंट। इसके बाद ओवरफ्लो हम सेट कर देंगे हिडन। और हमें क्या चाहिए, कंटेंट सेंटर में चाहिए, तो इसके लिए हम यूज़ करने वाले हैं डिस्प्ले टाइप जिस ग्रिड का, हाफ फ्लेक्स बॉक्स का भी यूज़ कर सकते हो। और हम यहाँ पे यूज़ करेंगे प्लेस कंटेंट सेंटर का, तो सारा का सारा कंटेंट क्या हो जाएगा, सेंटर में जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। और इसके बाद हम कंटेनर को स्टाइल करेंगे, कंटेनर। और सबसे पहले हम देते हैं इसको एक बैकग्राउंड कलर, बैकग्राउंड कलर होगा white, hex value triple F. और हम इसको सेट कर देंगे पैडिंग, पैडिंग होगी ten pixel top bottom and thirty pixel right left. और विड्थ हम इसको देंगे, विड्थ होगी फोर हंड्रेड पिक्सल। और हम इसको देते हैं एक बॉक्स शैडो, बॉक्स शैडो होगा zero pixel X, zero pixel Y, twenty pixel का ब्लर होगा। और आर जी बी कलर हम देंगे zero comma zero comma zero comma zero point two, इसकी ऑपेसिटी होगी। तो आप शायद यहाँ पे देख सकते हैं। और इसके बाद हम इसको देंगे फाइव पिक्सल की बॉर्डर रेडियस। इसके बाद हम स्टाइल करेंगे हमारे हेडिंग को एच टू, एच टू हम देंगे मार्जिन, मार्जिन सेट कर देंगे fifteen pixel top bottom, five pixel right left. और इसके बाद हम इसको कलर देते हैं, तो कलर के लिए हम हेक्स वैल्यू का यूज़ करेंगे one A two three seven E का। और हम इसको देते हैं फॉन्ट वेट, फॉन्ट वेट होगा सिक्स हंड्रेड। हम यहाँ पे इसको देंगे मार्जिन बॉटम से, मार्जिन बॉटम होगा थर्टी पिक्सल। और गाइस इसके बाद मुझे क्या चाहिए, हमारा जो random password वर्ड है इसके नीचे एक अंडरलाइन चाहिए। तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे एच टू, और हम इसके अंदर क्या है, हमारा स्पैन एलिमेंट है, तो स्पैन यहाँ पे हम यूज़ करेंगे टेक्स्ट डेकोरेशन प्रॉपर्टी का। और यहाँ पे हम विड्थ देते हैं फोर पिक्सल, टाइप होगा अंडरलाइन। और हम इसके लिए एक कलर सेट करने वाले, कलर होगा हमारा hex value one A two three seven E. Guys आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये अंडरलाइन और टेक्स्ट के बीच गैप कम है, ठीक है। तो हम इसको गैप बढ़ाते हैं और यहाँ पे हम देंगे टेक्स्ट अंडरलाइन ऑफसेट प्रॉपर्टी का हम यूज़ करेंगे और यहाँ पे हम सेट कर देंगे टेन पिक्सल। तो यहाँ पे जो डिस्टेंस है दोनों के बीच का वो बढ़ जाएगा। इसके बाद हम वापस चलते हैं index dot H T M L file में, और एच टू के बाद हम यहाँ पे एक डिव बनाएंगे जिसको हम देंगे क्लास पासवर्ड बॉक्स, जिसके अंदर हम जनरेटेड पासवर्ड को डिस्प्ले करेंगे। तो यहाँ पे मैं लेता हूँ एक इनपुट टैग जिसका टाइप हम देंगे टेक्स्ट, और इस इनपुट बॉक्स को हम आईडी देते हैं पासवर्ड, और हम इसको देंगे प्लेस होल्डर पासवर्ड।
और इस टैग को क्लोज कर देते। गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैं यहाँ पे इनपुट फील्ड में टेक्स्ट एंटर कर पा रहा हूँ, लेकिन मुझे इसको क्या करना है, सिर्फ रीड ओनली सेट करना पड़ेगा। ठीक है, तो मैं रीड ओनली सेट करूँगा तब यहाँ पे मैं कुछ भी एंटर नहीं कर पाऊँगा। गाइज इसके बाद हमें इस password फील्ड के आगे एक आइकॉन चाहिए जिसका यूज़ करके हम password को कॉपी कर पाएंगे। तो यहाँ पे आइकॉन्स के लिए हम गूगल आइकॉन्स का यूज़ करने वाले हैं। तो गूगल पे हम सर्च करेंगे गूगल आइकॉन्स और यहाँ पे फर्स्ट रिजल्ट आएगा मटेरियल सिंबल्स एंड आइकॉन्स। यहाँ पे जाके आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको वेबसाइट ओपन हो जाएगी जहाँ पे आपको बहुत सारे आइकॉन्स देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे हम सर्च बार में सर्च करेंगे कॉपी आइकॉन को और यहाँ पे कंटेंट कॉपी आइकॉन पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे एक साइड बार ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे एक आपको लिंक टैग देखने को मिल जाएगा। तो इसे हम सिर्फ क्या करना है, कॉपी करना है और हमारे HTML कोड में इंसर्ट करना है। और आइकॉन का इंसर्ट करने के लिए हमें फिर से वापस जाएंगे और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा इंसर्टिंग द आइकॉन. तो इस कोड को हमें क्या करना है, सिर्फ कॉपी करना है और हमारे कोड में पेस्ट करना है। तो हम इसको पेस्ट करेंगे हमारे password फील्ड के आगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये आइकॉन आ चुका है। तो गाइस इसके बाद हम यहाँ पे नीचे एक और डिव बनाते हैं। तो उस डिव को हम क्लास देंगे लेंथ रो। तो इसके अंदर हम क्या करेंगे, password लेंथ को डिस्प्ले करेंगे। तो यहाँ पे हम पैराग्राफ टैग का यूज़ करेंगे। यहाँ पर टेक्स्ट देते हैं password length L E N G T H और इसके नीचे हम एक और, और इसके नीचे हम स्पैन टैग का यूज़ करेंगे, स्पैन जिसको हम आईडी देंगे स्लाइडर वैल्यू। तो यहाँ पे हमें क्या दिखेगी, एक्चुअल वैल्यू दिखेगी और जिसके अंदर हम करंटली रखते हैं नाइन। गाइज हम password के लिए डायनामिकली सेट करने वाले हैं ना, तो इसके लिए हम यहाँ पे एक इनपुट टाइप लेंगे रेंज। इनपुट हम यहाँ पे सेट कर देंगे रेंज। ठीक है, आप यहाँ पे साइड में देख सकते हैं कि यहाँ पे इसके थ्रू हम क्या करेंगे, password की लेंथ एडजस्ट करेंगे और इसको हम आईडी देंगे लेंथ स्लाइडर और मिनिमम वैल्यू हम सेट कर देंगे फोर और मैक्सिमम वैल्यू होगी ट्वेंटी। तो password जो भी generate होगा वो फोर टू ट्वेंटी कैरेक्टर्स के बीच ही होगा। गाइस इनको हम बाद में स्टाइल करेंगे। तो यहाँ पे हम एक डिव बनाते हैं जिसका क्लास होगा रो। तो गाइस इसके अंदर हम इंसर्ट करेंगे इस स्पैन टैग को, कंट्रोल सी करके यहाँ पे हम पेस्ट कर देंगे। और इस स्पैन टैग के बाद हम यहाँ पे एक चेक बॉक्स फील्ड बनाएंगे। इनपुट टाइप हम यहाँ पे देंगे चेक बॉक्स। तो यहाँ पे आपको देख सकते हैं चेक बॉक्स आ चुका है और इसको हम आईडी देते हैं अपर केस। तो जब भी हम इस चेक बॉक्स को चेक करेंगे या क्लिक करेंगे तब यहाँ पे हमारे password में अपर केस लेटर्स भी इंक्लूड हो जाएंगे। इसके बाद गाइज हम इस चेक बॉक्स को लेबल देते हैं, लेबल और फॉर एट्रीब्यूट में हम ऐड करेंगे इस चेक बॉक्स की आईडी और हम इसको एक क्लास भी दे देते हैं। अभी क्लास होगा इंक्लूड लेबल और इसको हम क्लोज कर देंगे और इस लेबल को हम टेक्स्ट देंगे इंक्लूड अपर केस लेटर्स और ब्रैकेट में हम ऐड कर देंगे ए टू जेड। इसके बाद गाइस मुझे यहाँ पे रेडियो आइकॉन चाहिए, ठीक है। तो हम आते हैं हमारे गूगल आइकॉन्स पे, तो यहाँ पे हम सर्च करेंगे रेडियो। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि रेडियो बटन अनचेक्ड। तो आपको यहाँ पे देख सकते हैं कि रेडियो बटन अनचेक, ठीक है। तो ये टेक्स्ट है, तो हम पूरा का पूरा टैग ही कॉपी कर सकते हैं या यहाँ पे टेक्स्ट सिर्फ टेक्स्ट चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे टैग को रिमूव करते हैं और यहाँ पे कॉपी किया हुआ टैग पेस्ट कर देंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये रेडियो बटन आ चुका है। गाइज हम इस रेडियो बटन को भी स्टाइल करने वाले हैं, तो इसके लिए हम यहाँ पे एक चेक बॉक्स नाम का क्लास ऐड कर देंगे। तो गाइज मुझे यहाँ पे lower case letters, numbers and symbols के लिए तीन और रोज चाहिए। तो तीनों का स्ट्रक्चर तो सेम ही होने वाला है। तो हम यहाँ पे इस ब्लॉक को सिलेक्ट करेंगे और alt shift down arrow key का प्रेस करके यहाँ पे इनको डुप्लीकेट कर देंगे। तो गाइज इसके बाद मैं इस प्रीव्यू विंडो को छोटा कर देता हूँ। इसके बाद गाइज हमें लेबल्स का टेक्स्ट चेंज करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आएगा इंक्लूड लोअर केस लेटर्स और यहाँ पे ब्रैकेट में हम करेंगे स्मॉल ए टू जेड और यहाँ पे हमें लेबल का जो फॉर एट्रीब्यूट की वैल्यू है वो भी हम क्या कर देंगे, चेंज कर देंगे और सेट कर देंगे लोअर केस और इस चेक बॉक्स की आईडी हम सेट कर देंगे लोअर केस। तो ये सेम प्रोसेस हम बाकी बची हुई रोज़ के लिए रिपीट करेंगे। यहाँ पे हम लेबल का फॉर एट्रीब्यूट, टेक्स्ट और इनपुट की आईडी चेंज कर रहे हैं। इसके बाद हम नंबर्स के लिए चेंज करेंगे तो गाइज इसके बाद हम नीचे एक बटन ऐड कर देंगे।
फॉर एट्रीब्यूट और आईडी को सेट कर देंगे नंबर्स।
हम यूज़ करेंगे बटन टैग का, जिसका टाइप हम करेंगे बटन। इस बटन को हम एक आईडी देंगे, आईडी होगा generate बटन बीटीएन और इसके अंदर गाइस मैं यहाँ पे एक आइकॉन यूज़ करने वाला हूँ और टेक्स्ट। तो हम टेक्स्ट दे देते हैं generate password और इस टेक्स्ट से पहले हम एक आइकॉन इंसर्ट करेंगे। तो यहाँ पे हम सर्च करेंगे इलेक्ट्रिक, तो यहाँ पे आएगा इलेक्ट्रिक बोल्ट का आइकॉन। यहाँ पे स्पैन टैग को कॉपी करेंगे और हमारे कोड में इस टेक्स्ट से पहले उसको इंसर्ट कर देंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये आइकॉन आ चुका है। इसके बाद गाइज हम सबको स्टाइल करेंगे। तो चलिए style dot C S S में, तो यहाँ पे गाइज हम स्टाइल करेंगे हमारे password बॉक्स को। तो यहाँ पे जो password है और ये आइकॉन है, हम एक सबको अलाइन कर देते हैं। तो यहाँ पे हम हमारा जो क्लास है वो है password बॉक्स और इसको हम क्या करते हैं, पोजीशन जो है उसकी पोजीशन सेट कर देंगे रिलेटिव और हम उसको मार्जिन देंगे 15 पिक्सल का टॉप बॉटम और 0 पिक्सल राइट लेफ्ट। और इसके बाद हम स्टाइल करेंगे हमारे password फील्ड को, जिसकी आईडी क्या है यहाँ पे हम अगर देखें तो यहाँ पे उसकी आईडी है password, डबल क्लिक करके कंट्रोल सी करके कॉपी करेंगे और style dot C S S में आके हैश कंट्रोल we और इसको हम स्टाइल करते हैं हमारे password फील्ड को। तो इसको हम देते हैं विड्थ, विड्थ हम सेट कर देंगे हंड्रेड परसेंट, जो भी अवेलेबल विड्थ होगी वो पूरी की पूरी ले लेगा। और इसके बाद हम पैडिंग देंगे इसको, पैडिंग होगी ten pixel top bottom, twenty pixel right left. Then हम क्या करते हैं, इसकी जो आउटलाइन है, आउटलाइन हम सेट कर देंगे ज़ीरो, उसकी बॉर्डर हम सेट कर देते हैं थ्री पिक्सल सॉलिड। इसके लिए हेक्स कलर हम यूज़ करने वाले हैं two six double zero F F का। तो यहाँ पे आज देख सकते हैं कि इसकी बॉर्डर अच्छे से दिख रही है। इसके बाद हम इसको देते हैं फाइव पिक्सल की border radius, border radius five pixel. और हम इसका जो कलर है, टेक्स्ट का जो कलर होगा तो वो होगा hex value one A two three seven E. और इसका जो फॉन्ट वेट होगा वो हम सेट कर देंगे सिक्स हंड्रेड। गाइज यहाँ पे जो प्लेस होल्डर टेक्स्ट दिख रहा है ना, तो उसका फॉन्ट वेट हम कम कर देते हैं। तो यहाँ पे हो गया हैश password और डबल कोलन प्लेस होल्डर, और यहाँ पे हम सेट कर देंगे फॉन्ट वेट, वो होगा फोर हंड्रेड। और password फील्ड की फॉन्ट साइज़ हम सेट करेंगे ट्वेंटी पिक्सल। गाइज इसके बाद हमें ये आइकॉन यहाँ पे राइट साइड पे चाहिए, तो इसके लिए हम यहाँ पे स्टाइल करते हैं। तो यहाँ पे हम यूज़ करेंगे password बॉक्स स्पैन, और यहाँ पे हम सेट कर देंगे पोजीशन एब्सोल्यूट, टॉप से हम सेट कर देंगे ट्वेंटी फाइव परसेंट, राइट से हम सेट कर देंगे टेन पिक्सल, ठीक है, वो अंदर आ चुका है। इसके बाद हम इसकी फॉन्ट साइज सेट कर देंगे ट्वेंटी एट पिक्सल, और इसका जो कलर होगा इस आइकॉन का हम सेट कर देंगे hex value one A two three seven E, और फॉन्ट वेट हम इसका सेट कर देंगे नाइन हंड्रेड। इसके बाद गाइज मुझे ये password लेंथ और ये जो नंबर नाइन है वो सेम लाइन पे चाहिए। तो इसके बाद हम इसका क्लास देख लेते हैं। क्लास क्या है, लेंथ रो, कंट्रोल सी करेंगे और style dot C S S में आएंगे और यहाँ पे हम क्या करेंगे, class selector that is dot control V करेंगे और यहाँ पे हम सेट कर देंगे मार्जिन टॉप, वो होगा ट्वेंटी पिक्सल। डिस्प्ले हम सेट कर देंगे फ्लेक्स, क्योंकि हमें क्या चाहिए, दो ये जो password लेंथ और नंबर के बीच में डिस्टेंस चाहिए, या आप बोल सकते हैं कि नंबर नाइन मुझे एक्सट्रीम राइट कॉर्नर पे चाहिए। तो इसके लिए हम करेंगे justify content space between property set कर देंगे और लास्ट हम फॉन्ट वेट सेट कर देंगे सिक्स हंड्रेड। और गाइज मुझे क्या चाहिए, यहाँ पे जो कि ये जो टेक्स्ट है ना इसका कलर मुझे चेंज करना है, तो यहाँ पे हम करेंगे dot length row p और यह इसके अंदर हम सेट कर देंगे कलर। तो कलर होगा hex value one A two three seven E. तो आप देख सकते हैं कि इसका कलर चेंज हो चुका है। गाइस इसके बाद हम स्टाइल करेंगे हमारे ये लेंथ स्लाइडर को। तो हम यहाँ पे इसकी जो डिफ़ॉल्ट स्टाइलिंग है उसको चेंज करके कस्टमाइज़ करने वाले हैं। तो इसका आईडी हम देख लेते हैं, इंडेक्स डॉट HTML में जाएंगे और इसका आईडी क्या है, लेंथ स्लाइडर है। कंट्रोल सी करेंगे, style dot CSS में आएंगे और यहाँ पे हम करेंगे आईडी सिलेक्टर कंट्रोल वी। तो गाइस जैसे मैं यहाँ पे पहले प्रॉपर्टी सेट कर दूंगा तो क्या होगा, जैसे N O N E none, तो आप देख सकते हैं कि इसकी जो डिफ़ॉल्ट स्टाइलिंग है वो रिमूव हो चुकी है। तो इसके बाद हम इसको देते हैं एक बैकग्राउंड, बैकग्राउंड कलर होगा hex value two six zero zero F F. आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इसका जो बैकग्राउंड है चेंज हो चुका है, सही है। और इसकी जो विड्थ है ना, विड्थ हम सेट कर देंगे हंड्रेड परसेंट, ले ली उसने फुल विड्थ, तो कस्टमाइज हो गया। Then हम क्या करते हैं, इसकी जो हाइट है ना, हाइट बहुत ज़्यादा है, हम सेट कर देंगे फाइव पिक्सल, हो गया छोटा, सही है। Then हम क्या करते हैं, इसका जो आउटलाइन है, आउटलाइन हम सेट कर देंगे नन। इसके बाद हम देते हैं इसको एक बॉर्डर रेडियस फिफ्टी पिक्सल और मार्जिन देते हैं बॉटम से, मार्जिन बॉटम ट्वेंटी पिक्सल। इसके बाद गाइज यहाँ पे हमें जो स्लाइडर का हैंडल दिख रहा है ना, उसको हम स्टाइल करने वाले हैं। इसके लिए हम यूज़ करेंगे इस आईडी सिलेक्टर का कंट्रोल we. आपको यहाँ पे सूडो एलिमेंट का यूज़ करना है, that is web kit slider thumb, इसका हम यूज़ करेंगे। तो गाइज अगर हमें डिफ़ॉल्ट स्टाइलिंग रिमूव करनी है तो क्या करना पड़ता है, अपीयरेंस प्रॉपर्टी नन सेट करनी पड़ती है। Then हम की जिसकी जो विड्थ है, विड्थ हम सेट कर देंगे ट्वेंटी पिक्सल और हाइट भी हम सेट कर देंगे ट्वेंटी पिक्सल। और हम इसको देते हैं एक बैकग्राउंड, तो बैकग्राउंड हम देने वाले हैं hex value double four double zero F F. आप देख सकते हैं कि अब ये दिख रहा है। Then हम इसको देते हैं एक बॉर्डर, बॉर्डर होगी फोर पिक्सल सॉलिड, कलर होगा ट्रिपल एफ। Then हम क्या करते हैं, इसकी जो बॉर्डर रेडियस है ना, बॉर्डर रेडियस मुझे वो सर्कल चाहिए, तो हम सेट कर देंगे फिफ्टी पिक्सल, आ गया सर्कल में। और इसके बाद हम क्या करते हैं, आउटलाइन देंगे इसको, आउटलाइन होगा टू पिक्सल सॉलिड, है कलर होगा hex value double four double zero F. और लास्ट में हम सेट कर देंगे इसका कर्सर पॉइंटर। तो गाइज जब भी हम कर्सर इसके ऊपर लेके जाएंगे तो ये पॉइंटर में चेंज हो रहा है। तो गाइज ये स्लाइडर आपको कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में अभी बताना। इसके बाद गाइज हम यहाँ पे जो रोज़ दिख रही ना उनको स्टाइल करेंगे। तो यहाँ पे हमें पता है कि क्लास कौन सा है, डॉट रो, डॉट रो। इसका हम मार्जिन सेट कर देते, मार्जिन होगा fifteen pixel top bottom, zero pixel right left.
देन हम इसकी जो पोजीशन होगी सेट कर देंगे रिलेटिव, और इसको हम देते हैं एक बॉक्स शैडो। बॉक्स शैडो होगा zero pixel X, zero pixel Y, five pixel का हम इसको देंगे ब्लर, और R G B A colour value होगी one zero seven, one zero seven, one zero seven comma one zero seven comma zero point four. Then हम इसको देंगे पैडिंग, पैडिंग होगी ten pixel top bottom, fifteen pixel right left. Then हम इसको देते हैं एक बॉर्डर रेडियस, वो होगी टेन पिक्सल। और गाइस मुझे क्या चाहिए, ये सारा का सारा कंटेंट क्या है, वर्टिकली सेंटर में चाहिए। तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे डिस्प्ले फ्लेक्स और हम यूज़ करेंगे अलाइन आइटम सेंटर का। तो ये वर्टिकली भी क्या हो जाएगा, सेंटर हो जाएगा। इसके बाद हम यहाँ पे जो लेबल्स दिख रहे हैं उनको मार्जिन और फॉन्ट वेट दे देते हैं। तो होगा डॉट रो लेबल, यहाँ पे हम सेट कर देंगे मार्जिन इन लाइन फाइव पिक्सल और फॉन्ट वेट हम सेट कर देते हैं सिक्स हंड्रेड। इसके बाद गाइज यहाँ पे हमें जो रेडियो बटन दिख रहा है तो इनको हमें क्या करना है, स्टाइल करना है। तो हमें पता है यहाँ पे कौन सा क्लास हमने वहाँ पे उनको यूज़ किया है, चेक बॉक्स। तो हम कंट्रोल सी करते हैं और style dot C S S में आएंगे, डॉट कंट्रोल वी, और यहाँ पे हम उनको स्टाइल करेंगे। तो यहाँ पे आइकॉन को हम देते हैं कलर, कलर होगा hex value one three two three seven E. इसके बाद हम कर्सर सेट कर देंगे पॉइंटर, और फॉन्ट साइज़ मुझे बढ़ानी है, मैं सेट कर दूंगा ट्वेंटी एट पिक्सेल। लेकिन यहाँ पे कुछ चेंज नहीं हो रहा है, इसके लिए मुझे इम्पोर्टेंट का यूज़ करना पड़ेगा। लेकिन ये क्यों हो रहा है पता है क्या, हम index dot C S S में आ रहे हैं तो ये जो आइकॉन की स्टाइल शीट है ना, ये बाद में लोड हो रही है। तो ये क्या कर रही है, ओवर राइट कर रही है हमारे style dot C S S के स्टाइल्स को। तो हम क्या करते हैं, इसको ऊपर रखते हैं और style dot C S S को नीचे लाते हैं। तो यहाँ पे अगर जब मैं इम्पोर्टेंट टैग का यूज़ नहीं करूँगा तभी भी सेम रिजल्ट हमें देखने को मिलेगा। गाइज इसके बाद हम स्टाइल करेंगे हमारे बटन को। तो हमारा सिलेक्टर है बटन, और यहाँ पे सबसे पहले मैं पोजीशन रखूँगा रिलेटिव, विड्थ हम सेट कर देंगे हंड्रेड परसेंट, देन पैडिंग मैं दे देता हूँ इसको होगी ten pixel top bottom, twenty pixel right left. Then हम देंगे इसको बॉर्डर रेडियस, बॉर्डर रेडियस होगी फोर पिक्सल। हम देते हैं इसको एक बैकग्राउंड कलर, तो बैकग्राउंड कलर होगा hex value one A two three seven E. Then मैं क्या करता हूँ, इसको कलर देता हूँ, कलर होगा hex value triple F. Guys आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो टेक्स्ट और ये आइकॉन क्या है, अलाइन नहीं है एक दूसरे के साथ। इसके लिए हम यूज़ करेंगे डिस्प्ले फ्लेक्स का, और हम करेंगे अलाइन आइटम सेंटर, और हमें करेंगे J C C justify content centre. तो सारा का सारा कंटेंट क्या हो जाएगा, सेंटर में हो जाएगा। इसके बाद गाइज हम इसकी जो आउटलाइन है, आउटलाइन सेट कर देंगे जीरो, बॉर्डर सेट कर देंगे जीरो। देन हम देते हैं इसको मार्जिन ब्लॉक वो होगा टेन पिक्सल टॉप बॉटम से। एंड लास्टली हम ऐड करेंगे font size that is eighteen pixel. और इसके बाद गाइज लास्ट हम क्या करेंगे, इस आइकॉन और टेक्स्ट के बीच में थोड़ा स्पेस रखते हैं। तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे बटन, इसके अंदर आइकॉन का टैग कौन सा है, स्पैन, और यहाँ पे हम देंगे मार्जिन इन लाइन फाइव पिक्सल और लास्ट में बटन पे हमें कर्सर सेट कर देंगे पॉइंटर। गाइज यहाँ पे स्टाइलिंग कंप्लीट हो चुकी है और यहाँ पे जो लास्ट में आपको checkboxes दिख रहे हैं ना, वो आप हम वीडियो के एंड में रिमूव करने वाले हैं। और गाइज ये स्टाइलिंग आपको कैसे लगी ये कमेंट सेक्शन में बताओ। और गाइज password जनरेट करने के लिए हम JavaScript का यूज़ करने वाले हैं। तो आते हैं index dot H T M L में और लास्ट में हम क्या करेंगे, बॉडी टैग के बाद में हमारी JavaScript फाइल को ऐड कर देंगे script S R C app dot J S. इसके बाद हम चलते हैं ऐप डॉट जे एस में। तो सबसे पहले तो सबसे पहले यहाँ पे जो लेंथ स्लाइडर है ना उसको एक्सेस करते हैं। तो index dot H T M L, तो लेंथ स्लाइडर कहाँ पे है, यहाँ पे, जिसका आईडी है लेंथ स्लाइडर, कंट्रोल सी। हम जाते हैं ऐप डॉट जे एस में, लेट कंट्रोल वी और इज इक्वल टू हम करेंगे document dot get element by I D method का यूज़ और यहाँ पे हम पास कर देंगे आईडी। इसके बाद गाइस जैसे ही हम इस स्लाइडर को मूव करेंगे तो यहाँ पे जो वैल्यू है वो चेंज होनी चाहिए। तो इसके लिए हम जाते हैं index dot H T M L में और इसके जो आईडी क्या है स्लाइडर वैल्यू, कंट्रोल सी करेंगे और ऐप डॉट जे एस में आएंगे, let control V is equal to document dot get element by I D method का हम यहाँ पे यूज़ करेंगे, कंट्रोल we. इसके बाद गाइस हम index dot H T M L में जाएंगे और इस नाइन को रिमूव कर देते हैं और ऐप डॉट जे एस में हम आते हैं और यहाँ पे करेंगे slider value dot text content is equal to हम सेट कर देंगे लेंथ स्लाइडर डॉट वैल्यू। तो ये क्या करेगा गाइस, यहाँ पे अभी कुछ चेंज नहीं होगा, लेकिन क्या होता है कि जब भी हम पेज को रिफ्रेश करते हैं तो ये स्लाइडर की कुछ डिफ़ॉल्ट वैल्यू होती है, तो यहाँ पे हम इस स्टेटमेंट का यूज़ करके वहाँ पे डिस्प्ले करेंगे। इसके बाद गाइस जब भी हम इस स्लाइडर के हैंडल को मूव करेंगे तब यहाँ के जो वैल्यू है वो चेंज होनी चाहिए। तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे इवेंट लिसनर का। तो हम यहाँ पे यूज़ करेंगे length slider dot add event listener और यहाँ पे इवेंट हम देंगे यूज़ करेंगे इनपुट। जब भी इनपुट चेंज होगा तो हम क्या करेंगे, इस एरो फंक्शन को कॉल करेंगे। तो यहाँ पे हम सेट कर देंगे slider value dot text content is equal to length slider dot value. तो हम यहाँ पे अभी चेक करते हैं, जैसे यहाँ पे मैं मूव कर रहा हूँ तो यहाँ पे वैल्यू क्या हो रही है, चेंज हो रही है। ठीक है, वो भी सही से दिखा रहा है क्योंकि मिनिमम वैल्यू हमने सेट की फोर, मैक्सिमम ट्वेंटी। इसके बाद गाइज हमें क्या करना है, जब भी मैं इस आइकॉन पे क्लिक करूँ तो क्या होना चाहिए, ये चेक बॉक्स भी क्लिक होना चाहिए और यहाँ का आइकॉन भी चेंज होना चाहिए। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले इन checkboxes को एक्सेस करते हैं। तो हम करें लेट checkboxes is equal हम यूज़ करेंगे document dot query selector all का, और हमें पता है हमने इस आइकॉन पे कौन सा क्लास लगाया है, चेक बॉक्स। इसके बाद गाइज हम हर एक चेक बॉक्स पे इवेंट लिसनर लगाएंगे, जिसके लिए हम यूज़ करने वाले लूप का। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, चेक बॉक्स को एरे में कन्वर्ट करते हैं। तो एरे फ्रॉम हम यहाँ पे यूज़ करेंगे checkboxes, और इसके लिए हम यूज़ करेंगे for each loop. Each element के लिए हम फॉलोइंग ब्लॉक को एग्जीक्यूट करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले तो यहाँ पे हम इवेंट लिसनर लगाएंगे, element dot add event listener, और इसका टाइप जो होगा वो होगा क्लिक, और हम यहाँ पे एक एरो फंक्शन यूज़ करेंगे जिसको हम पास कर देंगे ई। तो यहाँ पे मैं ई पास कर देता हूँ। तो इसके अंदर हम चेक करेंगे कि क्या हमारा आइकॉन रेडियो बटन है या क्लिक किया हुआ बटन है। तो इसके लिए हम यहाँ पे सबसे पहले चेक करेंगे if e dot target dot inner text is equal to equal to, हम यहाँ पे स्ट्रिंग में पास कर देंगे रेडियो बटन अनचेक्ड। अगर ऐसा है तो क्या होना चाहिए, ये आइकॉन चेंज होना चाहिए। तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे e dot target dot inner text is equal to, हम सेट कर देंगे टास्क ए एल टी। तो ये क्या है, आइकॉन है। तो गूगल आइकॉन पे जाके हम इस सर्च करते हैं टास्क, तो यहाँ पे आपको ये बटन मिल जाएगा टास्क ए एल टी। तो हम इस आइकॉन पे क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आइकॉन चेंज हो रहा है। लेकिन मुझे अनचेक करना है तो क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे एक एल्स की कंडीशन भी ऐड करनी पड़ेगी। एल्स हम क्या करेंगे, e dot target dot inner text is equal to हम सेट कर देंगे रेडियो बटन अनचेक्ड। हम यहाँ पे सिर्फ इसको कॉपी कर देते हैं और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। हम यहाँ पे चेक करते हैं, चेक किया हुआ बटन है, अनचेक भी किया है, सही से काम कर रहा है। इसके बाद गाइस जब भी मैं इस आइकॉन पे क्लिक करूँ तो ये चेक बॉक्स भी क्लिक होना चाहिए। तो इसके लिए हम यूज़ करने वाले एलिमेंट सिबलिंग्स का। तो अगर मैं यहाँ पे देखूँ ये पूरी की पूरी रो क्या है, यहाँ पे ये आइकॉन लेबल और ये चेक बॉक्स क्या है, एक दूसरे के सिबलिंग्स है और इनका पेरेंट क्या है, सेम है। तो मैं यहाँ पे एक्सप्लेन करता हूँ, अगर मैं इस आइकॉन पे क्लिक करूँ तब क्या होना चाहिए, मेरा जो लेबल है वो मुझे सिलेक्ट करना है। तो मैं कैसे करूँगा, मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा कंसोल डॉट लॉग, तो आपको यहाँ पे आउटपुट पे दिख जाएगा। तो हम यहाँ पे यूज़ करेंगे ई डॉट टारगेट डॉट, हम यहाँ पे यूज़ करेंगे नेक्स्ट एलिमेंट सिबलिंग एट्रीब्यूट का। और जब भी हम इस आइकॉन पे क्लिक करेंगे तो क्या होगा कि ये एलिमेंट हमें मिल जाएगा। तो हम ये इसको ब्राउज़र में ओपन करते हैं, इसको ब्राउज़र में ओपन कर दिया है तो हम इसको इंस्पेक्ट करेंगे और अब यहाँ पे देख सकते हैं कंसोल में जब भी मैं इस आइकॉन पे क्लिक करूँगा तब आपको क्या दिख रहा है, लेबल फॉर अपर केस, और इसका टेक्स्ट क्या है, इंक्लूड अपर केस लेटर्स। तो ये एलिमेंट एक्सेस कर पा रहे हैं ना हम। और यहाँ पे देखो जैसे भी मैं जिस भी इस पर क्लिक कर रहा हूँ तो उसका क्या आ रहा है, नेक्स्ट एलिमेंट सिबलिंग हमें मिल रहा है। वैसे ही हम प्रीवियस का भी एक्सेस कर सकते हैं using method previous element sibling. आप सिंपली गूगल पे सर्च करो नेक्स्ट एलिमेंट सिबलिंग, और प्रीवियस एलिमेंट सिबलिंग। तो आपको M D N web docs पे पूरा का पूरा एक्सप्लेनेशन मिल जाएगा। उसके बाद गाइज अगर मुझे ये चेक बॉक्स पे एक्सेस करना है तो मैं क्या करूँगा, तो इस एलिमेंट को लेबल को एक्सेस करूँगा और इसके बाद चेक बॉक्स को। तो हम सिंपली क्या कर सकते हैं, E dot target dot next element का नेक्स्ट एलिमेंट सिबलिंग। तो हम फिर से चेक करके देखते हैं ब्राउज़र पे। तो यहाँ पे मैं जब भी क्लिक करूँगा तो आप यहाँ पे देख सकते हैं input type check box ID क्या है, अपर केस। जैसे मैं इस पे क्लिक करूँगा तो input type check box ID numbers. तो हमें क्या करना है गाइज, हमें यहाँ पे प्रिंट तो नहीं करना है, हम क्या करने वाले हैं कि चेक बॉक्स पे एक एट्रीब्यूट सेट करने वाले हैं। तो यहाँ पे मैं कंसोल डॉट लॉग को रिमूव कर देता हूँ। तो और हम क्या करेंगे, E dot target dot next element dot next element sibling पे हम यूज़ करेंगे सेट एट्रीब्यूट, और हम यहाँ पे दो वैल्यूज़ पास करेंगे। पहली होगी एट्रीब्यूट कौन सा होना चाहिए, चेक्ड, और सेकंड हमें एक स्ट्रिंग पास करनी पड़ेगी, इसको वो हम एम्प्टी पास कर रहे हैं। हम यहाँ पे अल्ट जेड प्रेस कर, इसके बाद गाइज हम इस आइकॉन पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि ये एलिमेंट भी चेक हो रहा है, हो रहा है सब कुछ, सारे के सारे काम कर रहे हैं। लेकिन हम जब भी हम अनचेक करेंगे तो ये भी क्या हो रहा है, होना चाहिए, अनचेक होना चाहिए। तो इसके लिए हम यहाँ पे क्या करते हैं, E dot target dot element, ठीक है, तो इसको हम करेंगे कॉपी और एल्स में हम इसको पेस्ट कर देंगे और इस पे हम यूज़ करेंगे रिमूव एट्रीब्यूट मेथड का और हम एट्रीब्यूट पास कर देंगे चेक्ड। तो आप देखना जब भी मैं इस आइकॉन पे क्लिक करूँगा चेक हो रहा है, जब भी अनक्लिक, ठीक है, तो काम कर रहा है सही से। और इसके बाद हम क्या सेट करेंगे, जब भी मैं इस लेबल पे क्लिक करूँगा तब ये आइकॉन भी चेंज होना चाहिए। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम यहाँ पे एक वेरिएबल बनाते हैं, उसको हम नाम देंगे include labels is equal to, हम यूज़ करेंगे document dot query selector all method का, और इसके अंदर हम यूज़ करेंगे रो जिसका चाइल्ड है लेबल। तो ये सारे के सारे लेबल्स को क्या करेगा, एक्सेस करेगा। और इसके बाद क्या है, हमें यहाँ पे लूप चलाना है, फॉर लूप। तो हम क्या करते हैं, सेम यहाँ का कोड क्या करेंगे, कॉपी करेंगे और नीचे यहाँ पे जाके हम इसको पेस्ट कर देंगे। तो हमें सिर्फ चेंज क्या करना है, यहाँ पे चेक बॉक्सेस के जगह हम क्या करेंगे, यहाँ पे सेट कर देंगे इंक्लूड लेबल्स, और यहाँ पे हम यूज़ करेंगे कि यहाँ पे क्या होना चाहिए, E dot target dot inner text dot H T M L. तो यहाँ पे क्या है गाइज, हमें यहाँ पे प्रीवियस का एलिमेंट का चेक करना पड़ेगा। तो एलिमेंट डॉट टारगेट, तो हम यहाँ पे चेक करेंगे previous element sibling, previous element sibling dot inner text को। तो अगर ऐसा है तो हम क्या करेंगे, आइकॉन्स को चेंज कर देंगे। तो यहाँ पे हम करेंगे E dot target dot previous element sibling inner text is equal to task A L T. तो हम यहाँ पे चेक करते हैं तो यहाँ पे ये काम कर रहा है और मुझे ये लाइन की कुछ ज़रूरत नहीं है। तो हम इसको क्या करते हैं, रिमूव करते और हम यहाँ पे सेम लाइन को कॉपी करेंगे कंट्रोल सी, और ये सारा का सारा हम क्या करते हैं रिमूव कर देंगे। और यहाँ पे कंट्रोल we करके हमें सिर्फ क्या करना है, यहाँ पे टेक्स्ट को चेंज करना है और वो हम सेट कर देंगे radio button unchecked, control C और कंट्रोल we. तो सेम हम मेथड से प्रीवियस एलिमेंट को भी एक्सेस कर सकते हैं, एलिमेंट सिबलिंग को एक्सेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे चेक करेंगे तो मैं यहाँ पे लेबल पे क्लिक करूँगा तो ये चेक हो रहा है और फिर से क्लिक करूँगा तो ये अनचेक हो रहा है। इसके बाद गाइज हमें password generate करना है और generate कब होगा, जब हम generate बटन पे क्लिक करेंगे। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे एक वेरिएबल बनाते हैं और index dot H T M L में आते हैं और हमारा जो बटन है उसका जो आईडी क्या है, generate बटन, इसको कॉपी करेंगे और ऐप डॉट जे एस में जाएंगे और लेट यहाँ पे control V generate B T N is equal to हम यूज़ करेंगे document dot get element by I D method का और यहाँ पे हम पास कर देंगे I D generate B T N. और गाइज हमारा password कब generate होगा, जब हम बटन पे क्लिक करेंगे। तब हम क्या करते हैं इसके लिए, तो generate बटन पे हम यूज़ करेंगे इवेंट लिसनर, तो ऐड इवेंट लिसनर। गाइज अभी इस वीडियो को पॉज करना और बताना कि यहाँ पे इवेंट लिसनर कौन सा यूज़ होगा। तो यहाँ पे हम यूज़ करेंगे क्लिक इवेंट लिसनर का और हम यहाँ पे यूज़ करने वाले एनोनिमस फंक्शन का। और सबसे पहले हम यहाँ पे कुछ वेरिएबल्स बनाएंगे। तो इसके बाद हम यहाँ पे वेरिएबल बनाएंगे लेंथ, जिसमें हम स्टोर करेंगे जो स्लाइडर की वैल्यू है वो। तो लेंथ स्लाइडर डॉट वैल्यू हम यहाँ पे एक्सेस करेंगे या स्टोर करेंगे। इसके बाद गाइज हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो हमारे upper case lower case symbol और नंबर्स के जो चेक बॉक्स है ना उनको एक्सेस करेंगे। तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे लेट अपर केस, ये हमारा वेरिएबल है, और हम यहाँ पे यूज़ करेंगे document dot get element by I D method का, और इस चेक बॉक्स की आईडी क्या है, अपर केस है, डॉट हम यहाँ पे एक्सेस करेंगे चेक्ड। तो एक्चुअली क्या है गाइज, यहाँ पे ये जो चेक्ड एट्रीब्यूट होता है तो वो रिटर्न करता है ट्रू और false, that is boolean value. तो जब भी हम इस आइकॉन पे क्लिक करेंगे तो ये चेक बॉक्स चेक्ड है तो ये ट्रू रिटर्न करेगा। तो इसका मतलब क्या है कि हमने ये ऑप्शन चूज़ किया है। इसके बाद गाइज हम इस लाइन को डुप्लीकेट करते हैं शिफ्ट अल्ट डाउन एरो की से, और हम यहाँ पे चेंज कर देंगे अपर केस की जगह हमें क्या चाहिए, लोअर केस, और यहाँ पे आईडी होगा लोअर केस। देन यहाँ पे हम यूज़ करेंगे सिम्बॉल्स और यहाँ पे आईडी होगा सिम्बॉल्स और लास्ट में होगा नंबर्स, और यहाँ पे हम आईडी चेंज करेंगे नंबर्स। एक बार गाइस चेक कर लेते हैं आईडी सही है कि नहीं, index dot H T M L, और यहाँ पे क्या है सिम्बॉल्स आईडी सही है, नंबर्स सही है, ठीक है।
app dot J S. तो ये हमेशा चेक्ड एट्रीब्यूट क्या करेगा कि ये ऑप्शन चूज़ किया हुआ है या नहीं, ये ट्रू और फॉल्स में हमें रिटर्न करेगा। गाइज हम ये सारे के सारे वेरिएबल्स एक फंक्शन को पास करने वाले हैं जो हमें password generate करके रिटर्न करेगा। तो हम यहाँ पे ये फंक्शन को डिफाइन कर देते हैं। तो हम यूज करेंगे फंक्शन और इसको नाम देंगे हम generate password और ये आर्गूमेंट्स लेगा length, upper case, lower case, symbols and numbers को। और गाइज इसके बाद हम यहाँ पे इस फंक्शन को कॉल करेंगे generate password और हम इसको पास कर देंगे length, upper case, lower case, symbols and numbers. Length को छोड़ के बाकी सारी की सारी बुलियन वैल्यूज होगी। और ये फंक्शन क्या करेगा, हमें एक password रिटर्न करेगा, तो वो हम स्टोर करेंगे लेट password जनरेटेड वेरिएबल में स्टोर कर देंगे। इसके बाद गाइज हम हमारे generate password फंक्शन को लिखते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या करते हैं, एक वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं let char set is equal to वो होगा एम्प्टी स्ट्रिंग। और इसके बाद हम एक और वेरिएबल बना देते हैं लेट स्ट्रिंग। तो इसमें क्या करेंगे, हम जनरेटेड password को स्टोर करेंगे। तो ये कैर सेट क्या होगा, जब भी हम यहाँ पे कोई भी ऑप्शन चूज़ करेंगे तो वहाँ पे वो उसमें ऐड हो जाएगा एज अ स्ट्रिंग। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पे चेक करेंगे यहाँ पे कि इफ़ हमारे जो अपर केस है वो ट्रू है तो क्या होना चाहिए, यहाँ पे हमारा जो कैरेक्टर सेट है इसमें हम क्या करेंगे, कॉन्कैट करेंगे हमारे capital A to Z letters को। और बाकी बची हुई ऑप्शन के लिए भी हमें सेम चीज़ को रिपीट करना पड़ेगा। तो हम इसको सिलेक्ट करेंगे और alt shift down arrow key का यूज़ करके डुप्लीकेट कर देते हैं। तो यहाँ पे वो ऑप्शन आएगा लोअर केस और हमें यहाँ पे कैरेक्टर सेट में letters small A to Z चाहिए। इसके बाद हम इसमें चेक करेंगे कि सिंबल्स चूज किए हुए हैं या नहीं। तो सिंबल्स और कैरेक्टर सेट में हम सिंबल्स ऐड कर देते हैं और लास्ट में हम ऐड कर देंगे नंबर्स। तो नंबर्स होंगे ज़ीरो टू नाइन। गाइज हमें यहाँ पे करली ब्रेसेस यूज़ करने की भी ज़रूरत नहीं, क्योंकि हमारे पास क्या है, ये ब्लॉक के अंदर ये सिंगल स्टेटमेंट है, तो हमें करली ब्रेसेस की भी ज़रूरत नहीं है। तो करली ब्रेस हटा के हम इसको सिंगल लाइन पे भी लिख सकते हैं ऐसे।
तो गाइज़ यहाँ तो गाइज़ यहाँ पे हम random password generate करने के लिए हम मैथ डॉट रैंडम मेथड का यूज़ करने वाले तो इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैथ डॉट रैंडम मेथड है। तो ये मेथड क्या करती है, हमें ज़ीरो से लेकर वन तक का कोई भी रैंडम नंबर generate करके देती है, लेकिन यहाँ पे वन generate नहीं होता है। तो हम इसको कंसोल पे देखते हैं कि मैं यहाँ पे डालता हूँ मैथ डॉट रैंडम और हम इस मेथड को रन करते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे इसने नंबर दिया ज़ीरो पॉइंट वन फाइव, ठीक है। और फिर से हम अगर इसको रन करेंगे तो ये अलग नंबर देगा ज़ीरो पॉइंट फाइव सिक्स। तो random password generate करने के लिए हमारे पास एक कैरेक्टर का सेट होता है, तो उस उन कैरेक्टर में से हम क्या करते हैं, कैरेक्टर्स को पिक करते हैं। लेकिन गाइज यहाँ पे क्या है कि हमने एक कैरेक्टर सेट ले लिया है जिसका जिसकी लेंथ है सिक्स कैरेक्टर्स, तो A B C D E F, तो ये सारे के सारे क्या है कैपिटल लेटर्स है। लेकिन इसके लिए हम क्या करते हैं guys, char set dot char at, char at method क्या करती है, एक इंडेक्स लेती है कैरेक्टर सेट में से जो स्ट्रिंग होती है जनरली, और वो क्या करेगी हमारी एक इंडेक्स लेगी। सपोज उसने जीरो ले लिया, ठीक है, तो वो कौन सा कैरेक्टर पिक करेगा, कैपिटल ए, ठीक है। अगर उसने इंडेक्स क्या ले ली, फोर ले ली, तो वो कौन सा कैरेक्टर पिक करेगा, कैरेक्टर ई, कैपिटल ई, ठीक है। लेकिन गाइज यहाँ पे एक इशू क्या होता है, हमारी जो मैथ डॉट रैंडम मेथड है वो क्या करती है, हमें जीरो से लेकर वन तक का ही नंबर देती है, ठीक है, मतलब जीरो से लेकर ज़ीरो पॉइंट नाइन नाइन तक का, लेकिन हमें वो one two three four five देती ही नहीं, तो उसको कैसे generate करें। तो इसके लिए हम क्या करेंगे गाइज, जो भी नंबर generate होगा उसको हम कैरेक्टर सेट की लेंथ से मल्टीप्लाई करेंगे, तो वो हमें zero one two three four five, ठीक है, जो भी इंडेक्स चाहिए वो वैल्यू वो हमें generate करके देगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे हम zero point nine nine eight five को मल्टीप्लाई करेंगे कैरेक्टर सेट के लेंथ से, वो हमें क्या दे रहा है फाइव पॉइंट नाइन नाइन वन। लेकिन यहाँ पे एक इशू क्या है गाइज कि हमारी जो इंडेक्स है वो क्या होनी चाहिए, इंटीजर होनी चाहिए, लेकिन यहाँ पे नंबर तो हमें मल्टीप्लाई करके क्या मिल रहा है, फ्लोट मिल रहा है या डेसिमल पॉइंट में मिल रहा है ना। तो अगर इसको कन्वर्ट करना है किसमें, इंटीजर में, तो इसके लिए कौन सी मेथड यूज़ करनी पड़ेगी, तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे मैथ डॉट फ्लोर मेथड का, और इसके अंदर हम क्या पास कर देंगे, मैथ डॉट रैंडम, मैं इसको बड़ा कर देता हूँ, इनटू जो भी हम कैरेक्टर सेट की लेंथ है, कैर सेट डॉट लेंथ, तो ये क्या देगा हमें, वन से आगे का नंबर भी generate करके देगा। तो ये मैथ डॉट फ्लोर मेथड क्या करेगी, जो भी डेसिमल नंबर हम उसको पास करते हैं उससे छोटा लेकिन सबसे बड़ा इंटीजर नंबर वो हमें रिटर्न करती है। तो सपोज अगर हमने इसको five point nine nine one दे दिया तो वो क्या हमें रिटर्न करेगा, ओनली फाइव, ठीक है। इसके लिए हम जाते हैं कंसोल में और इसको वेरीफाई करते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम क्या करते हैं, वन से आगे के नंबर्स को generate करते हैं। तो मैथ डॉट रैंडम मेथड है हमारी, और इनटू अगर हम कैरेक्टर सेट की लेंथ ले ले सिक्स है, ठीक है, तो हम इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो वो क्या हमें दे रहा है five point nine six one. अगर मुझे इसको इंटीजर में कन्वर्ट करना है तो मैं कैसे करूँगा, हम यहाँ पे यूज़ करेंगे मैथ डॉट फ्लोर मेथड, और इसके अंदर हम क्या करते हैं, पास करते हैं मैथ डॉट रैंडम, और इसको हम मल्टीप्लाई करने वाले हैं कैरेक्टर सेट की लेंथ से, दैट इज़ सिक्स. और अगर हम इसको एग्जीक्यूट करेंगे तो वो क्या दे रहा है, देखो उसने हमें क्या दिया, इंटीजर रिटर्न कर दिया, दैट इज़ टू. तो गाइज ये मैथ डॉट फ्लोर मेथड हमें जो भी वैल्यू रिटर्न करेगी दैट इज़ इंटीजर वैल्यू, वो हमें पास करेंगे char set dot char at method को एज अ इंडेक्स। तो वो क्या करेगा, कैरेक्टर सेट में से जो भी इंडेक्स उसको पास हुई है वहाँ का वो कैरेक्टर पिक कर देगा। और चलिए हम अब कोड करते हैं। तो गाइज यहाँ पे वन से आगे का नंबर generate करने के लिए हम क्या करेंगे, मैथ डॉट रैंडम इनटू हम इसको मल्टीप्लाई किससे करने वाले, कैर सेट डॉट लेंथ से, सही है ना। तो हम क्या करेंगे करने वाले इसके बाद इसको पास किसको करेंगे, मैथ डॉट फ्लोर फंक्शन को। तो यहाँ पे हम लिखते हैं मैथ डॉट फ्लोर, तो इसके अंदर हम क्या पास करेंगे, ये जो नंबर generate हुआ है उसको हम पास कर देंगे, दैट वो क्या होगा, डेसिमल नंबर होगा, तो हम इसको पास कर देंगे। और ये मैथ डॉट फ्लोर फंक्शन क्या करेगा, एक इंटीजर नंबर रिटर्न करेगा। और इसको हम किसको पास करने वाले हैं, char set dot char at method को, और इसको हम क्या पास करेंगे, मैथ डॉट फ्लोर। तो ये वैल्यू क्या कर देंगे, हम पास कर देंगे, वो क्या होगी, एक इंटीजर वैल्यू होगी। और ये char set char at method क्या करेगी, उस इंडेक्स पे जो भी कैरेक्टर होगा उसको क्या करेगी, पिक करेगी। तो हम यहाँ पे एक बार क्या करते हैं, कंसोल डॉट लॉग करके देखते हैं, कंसोल डॉट लॉग, और हम यहाँ पे इसको क्या करेंगे, पास कर देंगे कंसोल डॉट लॉग में। तो वो कौन सा कैरेक्टर पिक कर रहा है, तो हम यहाँ पे अभी सिंगल कैरेक्टर के लिए कर रहे हैं। इसके बाद हम चलते हैं ब्राउज़र में। तो यहाँ पे हम कर, क्या करते हैं, include upper case letters and include symbols करते हैं और generate password बटन पे क्लिक करेंगे। लेकिन गाइज यहाँ पे एक एरर आ रहा है, हम देखते हैं क्या एरर है। तो गाइज यहाँ पे मैंने आईडी गलत दिया है, तो यहाँ पे एक एक्स्ट्रा पी है, मैं इसको रिमूव कर देता हूँ। तो यहाँ पे हम आते हैं और यहाँ पे ठीक है, तो आप फिर से जाएंगे और अब वो काम करेगा। कंसोल में आएंगे और हम सिलेक्ट करेंगे include upper case letters and include symbol and generate password button पे क्लिक करेंगे। तो उसने क्या दिया है, कैपिटल एस उसने रिटर्न कर दिया है। तो फिर से एक बार करते हैं तो उसने डब्ल्यू एक्स पी क्यू, ठीक है। अब इसने सिंबल नंबर का भी सिंबल रिटर्न कर दिया है। हम नंबर्स भी ऐड करके देखते हैं और generate password पे क्लिक करेंगे तो ये अलग अलग कैरेक्टर्स पिक कर रहा है हर टाइम पे। लेकिन हमें क्या करना है कि जितनी हम लेंथ यहाँ पे सेट करने वाले हैं, जैसे कि अभी बाय डिफ़ॉल्ट ट्वेल्व थी, ठीक है, या ट्वेंटी, तो उतनी बार हमें क्या करना पड़ेगा, इस कोड को रीरन करना पड़ेगा। तो इसका मतलब क्या है, हमें यहाँ पे फॉर लूप लगाना पड़ेगा। तो वापस आते हैं हमारे कोड में। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, कंसोल डॉट लॉग, उससे पहले हम क्या करते हैं, फॉर लूप यूज़ करेंगे। फॉर हम यहाँ पे यूज़ करेंगे let I will start from zero, और ये लूप कब तक चलेगा, till I is less than length जो हमने पास की है एज अ पैरामीटर। और इसके बाद क्या करेंगे हम, आई प्लस प्लस, और यहाँ पे इसका जो कंसोल डॉट लॉग का ये कोड है ना, हम इसको अल्ट अप एरो यूज़ करके यहाँ पे इंसर्ट कर देंगे। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, अभी कंसोल डॉट लॉग को रिमूव कर देंगे। और इसके बाद हम इसको क्या करेंगे, हमारे पास एक वेरिएबल है, वेरिएबल क्या है, स्ट्रिंग। तो स्ट्रिंग में हर बार हम क्या करेंगे, जो भी कैरेक्टर generate होगा उसको ऐड करते चलेंगे। तो plus equal to that is string concatenation हम यहाँ पे करेंगे। और लास्ट में क्या करते हैं, हम यहाँ पे पहले एक बार इसको कंसोल डॉट लॉग करके ब्राउज़र में प्रिंट कर देंगे। तो कंसोल डॉट लॉग स्ट्रिंग, देखते हैं कि क्या password generate होता है। तो चलते ब्राउज़र में। तो यहाँ पे हमें पता है कि password के लेंथ ट्वेल्व होने वाली है, तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, सारे के सारे लेटर्स को हम यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं और generate password बटन पे क्लिक करेंगे। तो देखते हैं क्या password generate होता है। तो इसने ये password हमें generate करके दे दिया है। अगर हम यहाँ पे लेंथ चेंज करेंगे और फिर से क्लिक करेंगे तो इसने हमें 20 कैरेक्टर्स का password generate करके दे दिया है। ये तो अभी प्रिंट हो रहा है ब्राउज़र के कंसोल में, लेकिन हमें क्या यहाँ पे चाहिए, इस password बॉक्स में चाहिए। तो चलिए इसके लिए कोड करते हैं। तो गाइज यहाँ पे हमारा जो generate password फंक्शन है वो क्या करने वाला है, password को रिटर्न करने वाला है। तो हम यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग को क्या करते हैं, रिमूव कर देते हैं और हम यहाँ पे यूज़ करेंगे रिटर्न स्ट्रिंग। स्ट्रिंग में क्या है, हमारा password स्टोर है और वो password रिटर्न होके कहाँ पे स्टोर होगा, password जनरेटेड वेरिएबल में स्टोर हो जाएगा। तो इसके बाद गाइज हमें क्या करना है, इस password को इस password बॉक्स में डिस्प्ले करना है। तो इसके लिए हम एक वेरिएबल बनाएंगे। सबसे पहले हम क्या करते हैं, इस password बॉक्स का आईडी देखते हैं। आईडी क्या है, password है। और यहाँ पे हम जाएंगे ऐप डॉट जे एस में और लेट generate बटन के आगे एक वेरिएबल क्रिएट करते हैं। लेट हम इसको नाम देंगे password is equal to document dot get element by I D, जो आईडी हमने कॉपी किया है उसको यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। तो यहाँ पे जो password generate होगा उसको डिस्प्ले करने के लिए हम यूज़ करेंगे password डॉट वैल्यू एट्रीब्यूट का इज इक्वल टू हम सेट कर देंगे password जनरेटेड। तो अब यहाँ पे हम चेक करते कि मैं यहाँ पे लेटर्स को सिलेक्ट कर देता हूँ, नंबर सारा का सारा, और ट्वेल्व कैरेक्टर्स यहाँ पे password generate होके मुझे यहाँ पे password बॉक्स में डिस्प्ले होना चाहिए। तो generate password, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि password यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है। तो मैं अलग-अलग बार, ठीक है, अलग-अलग password वो generate करके दे रहा है। तो अगर हम सिर्फ नंबर्स को सिलेक्ट करेंगे तो वो नंबर्स का password दे रहा है, सिम्बॉल्स को इंक्लूड करेंगे तो सिम्बॉल्स भी इंक्लूड हो रही है। तो यहाँ पे हमने password generate किया है, उसको डिस्प्ले भी कर दिया है, लेकिन एक चीज़ अभी बाकी है गाइस, वो क्या है, जब भी हम इस आइकॉन पे क्लिक करेंगे तो वो password हमारे क्लिपबोर्ड में कॉपी होना चाहिए। तो इसके लिए अभी कोड करते हैं। तो यहाँ पे नीचे आएंगे और यहाँ पे हम सबसे पहले एक वेरिएबल बनाएंगे लेट, तो हम इसको नाम देंगे कॉपी आइकॉन। और इसके लिए हम सबसे पहले क्या करते हैं, इसको शायद हमने एक आईडी नहीं दी है तो आईडी देते हैं क्लास है स्पैन, और हम इसको देंगे एक आईडी, और आईडी होगा कॉपी आइकॉन। और इसको हम जाते हैं ऐप डॉट जे एस में और यहाँ पे हम करेंगे document dot get element by ID और इसको हम पास कर देंगे आईडी। आईडी क्या है, कॉपी आइकॉन। यहाँ पे गाइस जब भी हम इस आइकॉन पे क्लिक करेंगे तो password कॉपी होना चाहिए। तो इसके लिए हम कॉपी आइकॉन पे इवेंट लिसनर का यूज़ करेंगे, ऐड इवेंट लिसनर मेथड, और यहाँ पे हम इवेंट यूज़ करेंगे क्लिक। जब भी हम इस आइकॉन पे क्लिक करेंगे तब हमारा ये एरो फंक्शन रन होना चाहिए। और password को कॉपी करने के लिए हम यूज़ करेंगे navigator object dot clipboard dot write text method का, और इसके अंदर हम पास कर देंगे password डॉट वैल्यू। और इसके बाद गाइस एक और चीज़ यहाँ पे होनी चाहिए कि जब भी मैं इस आइकॉन पे क्लिक करूँ तब यहाँ का आइकॉन चेंज होना चाहिए। तो इसके लिए हम चेक आइकॉन का यूज़ करने वाले हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं गूगल आइकॉन्स पे मैं यहाँ पे चेक आइकॉन्स को सिलेक्ट करने वाला हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका टेक्स्ट क्या है, चेक। तो हम यहाँ पे इसका आइकॉन का टेक्स्ट चेंज कर देंगे। तो यहाँ पे इसके बाद हम क्या करेंगे, copy icon dot inner text method हम यहाँ पे यूज़ करेंगे, is equal हम सेट कर देंगे चेक, कि जब भी हम यहाँ पे एक password generate कर देते हैं और यहाँ पे generate password मैं जब भी इस पे क्लिक करूँगा तो ये आइकॉन चेंज हो जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आइकॉन चेंज हो रहा है। तो अब हम ब्राउज़र में जाते हैं, तो यहाँ पे हम सिलेक्ट करते हैं लेटर्स एंड सिम्बॉल्स, तो और यहाँ पे password generate कर देंगे और इस आइकॉन पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे जाके हम देखते हैं कंट्रोल we करके ये कॉपी हुआ है नहीं, तो आप देख सकते हैं कि ये password कॉपी हो रहा है। तो गाइज अगर यहाँ पे हम इस आइकॉन पे क्लिक कर रहे हैं लेकिन यहाँ पे password नहीं, तब भी ये आइकॉन चेंज हो रहा है। इसके लिए हम क्या करते हैं, कंडीशनल स्टेटमेंट लिख के सारा का सारा कोड उसके अंदर ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक if block use करेंगे। इफ़ हम सबसे पहले चेक करते हैं क्या हमारा password एम्प्टी है, तो हम यहाँ पर अगर चेक करेंगे password डॉट वैल्यू अगर एम्प्टी नहीं है तो क्या होना चाहिए, पास तभी password कॉपी होना चाहिए। और हम इस कोड को इसके अंदर इंसर्ट कर देते हैं, कंट्रोल एक्स कंट्रोल वी। तो इसका मतलब क्या है, अगर हमारी password की वैल्यू एम्प्टी नहीं है तभी हमारा ये password कॉपी होगा। और गाइज यहाँ पे क्या है, अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ, password generate कर रहा हूँ और यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ, generate password बटन के क्लिक कर रहा हूँ, और इसके बाद ये क्या है, आइकॉन चेंज नहीं हो रहा है। वापस वापस जो हमारा कॉपी आइकॉन था वहाँ पे चेंज होना चाहिए ना वो, लेकिन वो हो नहीं रहा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एक सेट टाइम आउट फंक्शन का यूज़ करेंगे, सेट टाइम आउट फंक्शन। और इसके अंदर हम क्या करते हैं, एक एरो फंक्शन का यूज़ करेंगे, एरो।
और जिसके अंदर हम क्या कर देंगे, आफ्टर सम टाइम उसको क्या सेट कर देंगे, कॉपी आइकॉन में सेट कर देंगे। तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे copy icon dot inner text method is equal to हम सेट कर देंगे कंटेंट कॉपी, और यहाँ पे हम क्या करते हैं, सेकंड पैरामीटर इसको देना पड़ता है टाइम। तो टाइम हम लेंगे let suppose four thousand milli second, तो मीन्स क्या होता है फोर सेकंड। तो यहाँ पे अगर हम जनरेट कर देंगे और यहाँ पे generate password इस पे क्लिक करते हैं तो चार सेकंड बाद ये वापस कंटेंट कॉपी पे चेंज होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये चेंज हो रहा है। तो हम यहाँ पे टाइम कम करके क्या करते हैं, थ्री सेकंड करते हैं। इसके बाद गाइज हम इसको टेस्ट करते हैं। तो यहाँ पे हम इस पर क्लिक करेंगे generate password, ये password generate हो रहा है और अपर केस लेटर्स इंक्लूड करके भी जनरेट हो रहा है, स्मॉल केस लेटर्स भी आ रहे हैं, जनरेट हो रहा है। तो इसके बाद गाइज हम क्या करते हैं, लेबल के क्लिक करेंगे, ये आइकॉन भी अनचेक हो रहा है, सही से जा रहा है। और फिर से इस पर क्लिक करेंगे, ये आइकॉन चेंज हो रहा है और यहाँ पे चेक बॉक्स पे भी क्लिक हो रहा है। इसके बाद गाइज हम क्या करते हैं, इस आइकॉन को अनचेक करेंगे। तो यहाँ पे देखो गाइज ये जो चेक बॉक्स है ना, ये अभी अभी भी चेक्ड है। और इसके बाद क्या करेंगे, अगर हम इसको अनचेक करके ये देखो यहाँ पे ये चेक हो गया, लेकिन आइकॉन चेंज हो गया और ये अनचेक्ड हो गया। तो इसका मतलब क्या है गाइज, हमारे प्रोग्राम में एक बग है, तो हम यहाँ पे इसको सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इंक्लूड लेबल से पहले चेक बॉक्सेस, ठीक है। तो यहाँ पे हमें सेट एट्रीब्यूट प्रॉपर्टी की कोई भी ज़रूरत नहीं मेथड, तो इसे हम सिंपली इस पर सेट कर देंगे checked attribute is equal to हम सेट कर देंगे ट्रू। और यहाँ पे अगर एल्स में है ना, तो हमें सिंपली सेट करना पड़ेगा checked is equal to false is equal to हम सेट कर देंगे फॉल्स। और अब हम चेक करते हैं, तो अब हम क्या करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे, ठीक है, फिर से अनक्लिक कर दिया। जब हम इस बटन पे क्लिक कर रहे हैं वो तो यहाँ पे चेक बॉक्स भी टिक हो रहा है। हम क्या करते हैं, इन चेक बॉक्सेस को हिडन कर देते हैं। तो index dot H T M L में आना है हमें, और जहाँ जहाँ check box input type check box, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, हिडन एट्रीब्यूट को ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे सब में हम क्या करते हैं, हिडन एट्रीब्यूट को ऐड कर देंगे, तो वो चेक बॉक्सेस हाइड हो जाएंगे। और लास्ट में एक और हमें नंबर्स के लिए हिडन, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सारे के सारे चेकboxes हाइड हो चुके हैं। तो फाइनली गाइज ये प्रोजेक्ट हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो हम यहाँ पे एक बार लास्ट चेक कर देते हैं, generate password, password generate हो रहा है या हम यहाँ पे विंडोज़ भी, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि password भी कॉपी हो रहा है। गाइज आपको ये प्रोजेक्ट कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में बताना। तो गाइज आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी then like, share and subscribe to our channel. Till then, this is Ganesh signing off. See you in the next video. Bye.